नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sahitrade चैनल के ऊपर। दोस्तों आज की वीडियो में हम Groww एप्लीकेशन में डिलीवरी के शेयर्स किस तरीके से बाय करने हैं इसके बारे में एक ट्यूटोरियल देखने वाले हैं। आपको अगर स्टॉक लॉन्ग टर्म होल्ड के लिए लेना है तो आप डिलीवरी का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको एक दिन के लिए स्टॉक लेना है तो आप इंट्राडे का ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो Groww हमने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। आप इस तरीके से आपकी वॉच लिस्ट बना सकते हो। वॉच लिस्ट का वीडियो ऑलरेडी मैंने बना दिया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉक की वॉच लिस्ट किस तरीके से बनाई जाती है। तो जो भी आपके वॉच लिस्ट में स्टॉक होगा आप उसे ट्रैक कर सकते हो और उसे एनालिसिस के बाद बाय कर सकते हैं। मैं अभी जो स्टॉक बाय करके दिखाने वाला हूँ वो कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं सिर्फ आपको ट्यूटोरियल बता रहा हूँ कि किस तरीके से बाय करना है। आप इसे फॉलो मत करना, ट्यूटोरियल को फॉलो मत करना, मेरी रिकमेंडेशन नहीं है ये। स्टॉक को बाय करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछे या फिर खुद एनालिसिस करें। तो आज जो स्टॉक मैं बाय करने वाला हूँ वो है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन। ये स्टॉक मुझे काफ़ी दिनों से अच्छा लग रहा है तो मैं इसको आज बाय करूंगा। तो स्टॉक के ऊपर आपको सिलेक्ट करना है। स्टॉक को सिलेक्ट करने के बाद आपको अगर चार्ट देखने हैं तो आप यहाँ पे चार्ट देख सकते हैं। चार्ट किस तरीके से रीड करते हैं, Groww का चार्ट किस तरीके से रीड कर सकते हैं, इसके ऊपर भी ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बाय और सेल दोनों का ऑप्शन मिल जाता है। हमें आज करना है बाय, तो बाय के ऊपर क्लिक करेंगे। बाय के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिखाई देते हैं, एक है डिलीवरी और एक है इंट्राडे। डिलीवरी का मतलब होता है लॉन्ग टर्म के लिए आप शेयर होल्ड करते हो, आज आप स्टॉक बाय करते हो और उसे कल भी बेच सकते हो, आज भी बेच सकते हो, दस दिन बाद भी बेच सकते हो, एक साल बाद भी बेच सकते हो, दस साल बाद भी आप उसे बेच सकते हो। तो ये डिलीवरी होता है, इसके पूरे पैसे हमें पे करने होते हैं। जैसे कि इस पर्टिकुलर स्टॉक की प्राइस है अस्सी रुपये, तो अगर मुझे एक क्वांटिटी बाय करनी है तो अस्सी रुपये तीस पैसे मुझे पूरे के पूरे यहाँ पे पे करने होंगे। दूसरा होता है इंट्राडे। इंट्राडे में क्या होता है कि आप सिर्फ एक दिन के लिए स्टॉक बाय करते हो। नौ बज के पंद्रह मिनट पे आप उसे बाय करते हो, तीन बज के तीस मिनट से पहले आप उसे बेच देते हो। उसके अलावा उसके उससे ज़्यादा आप स्टॉक को उसे होल्ड नहीं कर सकते। तो आपको सिलेक्ट करना है डिलीवरी। डिलीवरी सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे क्वांटिटी पे एनएसी या बीएससी कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं कि एनएससी ही सिलेक्ट करना है, आप बीएससी भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो क्वांटिटी आपको सिलेक्ट करनी है, तो मैं पाँच क्वांटिटी आज सिलेक्ट करूंगा। और आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं मेरा बैलेंस जो है वो थाउजेंड रुपीज़ है और रिक्वायर्ड मुझे चार सौ चार रुपये है, क्योंकि पाँच क्वांटिटी बाय करने के लिए मुझे चार सौ चार रुपये की ज़रूरत है। अब यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिलता है प्राइस, मार्केट या फिर लिमिट। अब मैं यहाँ पे अगर मार्केट सिलेक्ट करता हूँ तो करंट मार्केट पे जो प्राइस चल रहा है उसके ऊपर मेरा स्टॉक जो है वो बाय हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे लिमिट करता हूँ तो क्या होगा कि यहाँ पे मैं अपनी प्राइस एंटर कर सकता हूँ, यानी कि करंट मार्केट चल रहा है अस्सी पॉइंट थर्टी, मुझे उसके नीचे बाय करना है, 80.20 पे बाय करना है, तो मैं अपनी प्राइस यहाँ पे निगोशिएट करूँगा और जब तक वो प्राइस नहीं आएगी तब तक मेरा स्टॉक बाय नहीं होगा। लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पे मार्केट पे ही बाय करूँगा क्योंकि ऑर्डर एग्जीक्यूट करके मुझे आपको दिखाना है। तो बाय के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं बाय ऑर्डर सक्सेसफुल। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं IRFC के 5 शेयर्स हमने बाय कर दिए हैं, वो भी डिलीवरी में। ऑर्डर डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऑर्डर डिटेल्स में आपको कब आपने रिक्वेस्ट भेजी, कब रिसीव हुई, कब एग्जीक्यूट हुई, इसका टाइमिंग मिल जाएगा, आपकी प्राइस यहाँ पे मिल जाएगी, बाय डिलीवरी रेगुलर ऑर्डर हमने किया है, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। अब होल्डिंग्स में अगर आप जाओगे तो आपका जो करंट स्टॉक आपने बाय किया है उसका करंट इन्वेस्टेड क्या है और आपने कितना अमाउंट इन्वेस्ट किया है, टोटल रिटर्न आपको कितना मिल रहा है, यानी कि आपको प्रॉफिट और लॉस कितना हो रहा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई देगी। I R F, I R F C में फ़िलहाल तो कोई प्रॉफिट लॉस हमें यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा, 25 पैसे का लॉस दिखाई दे रहा है, तो ये चलता रहेगा दिन भर। अब ये जो है वो टी वन होल्डिंग में है, आप इसे आज भी बेच सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। बहुत लोगों का सवाल होता है कि डिलीवरी के स्टॉक अगर आज हम ले और आज बेचे तो चलेगा क्या? तो जी हाँ, चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। कल भी बेच सकते हो, लेकिन अगर आप एक दिन बाद बेचोगे तो आपको टी पिन एंटर करना पड़ेगा। टी पिन एंटर करके ही आपको वो बेचना पड़ेगा। अब बेचने के लिए क्या करना है, इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, फिर भी मैं इसी वीडियो में थोड़ा बहुत आपको समझा देता हूँ। स्टॉक के ऊपर आपको क्लिक करना है, सेल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप सेल भी कर सकते हैं। इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाएंगे, एक दिन, एक चार पाँच दिन कंप्लीट होने दीजिए, फिर हम टी पिन एंटर करके भी एग्जिट कैसे करना है उसके भी वीडियो आपके सामने लेकर आएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं अगेन कहता हूं कि मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है इस स्टॉक को बाय करने का। आपको, आप आपकी एनालिसिस और आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद से ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आपको एनालिसिस सीखना है तो मेरी मेंबरशिप आप ले सकते हैं। सिर्फ 199 रुपीज़ में आपको मेंबरशिप दे रहा हूं, जिसमें मैं टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस के पूरे कोर्स मेरे अवेलेबल है। बहुत सारे वीडियोस हैं जो आप, अ, एंजॉय कर सकते हैं, सीख सकते हैं। अगर सीखना है तो मेंबरशिप ले लेना, आपको बैचेस भी मिलेंगे और, अ, सुपर चैट भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अभी भी कोई डाउट है आपको Groww के लिए या फिर किसी और, अ, बात के लिए स्टॉक मार्केट के, तो आप कमेंट में बिंदास क्वेश्चंस पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद।